चलिए, आज का हम लोगों का पढ़ाई है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। कौन सा विन्यास? ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा। इलेक्ट्रॉनिक दिखाई दे रहा है? कोई प्रॉब्लम किसी को? ये लिखा हुआ क्या? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको? इलेक्ट्रॉनिक को इलेक्ट्रॉनिक ही लिखा जाएगा। क्या लिखा जाएगा? T R O N I C. जरा देखिए क्या लिखा हुआ है, E L E C T R O N I C. इसको बोले, बोलेंगे क्या? इलेक्ट्रॉनिक। हिंदी में भी इलेक्ट्रॉनिक है और क्या है? इंग्लिश में भी इलेक्ट्रॉनिक है। आगे आया विन्यास। क्या आया? इसको बोलते हैं कॉन्फ़िगरेशन। क्या बोलते हैं? देखिए C O N F I, क्या हो गया? कॉन्फ़िगरेशन है। G U R A T I O N. कोई प्रॉब्लम किसी को? अब देखिए, मैंने आपको बताया था कि उन्हीं बच्चों को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आएगा जिन बच्चों को तत्व का संकेत, तत्व का संकेत हो गया, तत्व का नाम और तत्व का परमाणु क्रमांक याद रहेगा अच्छे ढंग से, तभी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर पाएंगे, अन्यथा नहीं कर पाएंगे। जब पूछा जाएगा पेपर में कि सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कीजिए, कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कीजिए, तो आप क्या करेंगे? सबसे पहले ढूंढेंगे उसका परमाणु क्रमांक कितना होता है। जब परमाणु क्रमांक पता चल जाएगा तब आप उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के नियम का क्या करेंगे? फॉलो करेंगे। उसके नियम को क्या करेंगे? फॉलो करेंगे कि हमें इस प्रकार नियम बताया गया था और इस प्रकार हमें करना चाहिए। कोई दिक्कत किसी को? तो एक बार फिर से रिवीजन हो जाए तत्व का संकेत, परमाणु क्रमांक, उसके बाद इसके नियम को बताते चलेंगे और लिखवाते चलेंगे। चलिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के लिए सबसे पहले जरूरी क्या है? तत्व का नाम। क्लियर? उसके बाद तत्व का, तत्व का संकेत, उसके बाद तत्व का परमाणु क्रमांक।
परमाणु क्रमांक। कोई प्रॉब्लम किसी को? जिसका पहला दिन क्लास है उसके लिए भी अच्छा है, और जिसका प्रतिदिन का क्लास है उसके लिए और बेहतर क्लास है। क्यों है कि नहीं है? तो अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर अच्छे से जानना है, अच्छे से करना है और अच्छा से नंबर प्राप्त करना है, तो इन सब चीज़ों को सबसे पहले क्या करना है, तैयार करना है। और शायद हम जाने जब से मैं पढ़ा रहा हूँ तब से यही सब चल रहा है। क्यों? और सबको लगभग आ भी गया है। क्यों? चलिए, हमने बोला तत्व का नाम क्या नाम है? हाइड्रोजन। क्या है? हाइड्रोजन। यही शुरू होता है ना। तो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक और हाइड्रोजन का क्या है? संकेत है। तो हाइड्रोजन हिंदी में लिखा गया कि नहीं लिखा गया है? अभी इंग्लिश में लिखेंगे तो Y D R O Z E N, hydrogen लिखा है कि नहीं लिखा है? अब इसका संकेत बताना है। तो किसी भी तत्व को अगर अंग्रेजी नाम में लिखेंगे, हाँ चलिए, कहीं पर जी भी रहता है, कहीं पर क्या होता है, जेड भी होता है, कंफ्यूजन नहीं होइएगा। हाइड्रोजन लिखा, क्या लिखा है? हाइड्रोजन। अब ध्यान सुनिए, हम बोले क्या है, तत्व का नाम अगर अंग्रेजी वर्णमाला से लिखे हैं, किससे लिखे हैं? अंग्रेजी वर्णमाला से। तो देखिए तत्व का जो नाम है अंग्रेजी में लिखा है कि नहीं लिखा है? तो अंग्रेजी अक्षर का पहला, यानी अंग्रेजी वर्ड का पहला जो अक्षर है, क्या है? पहला अक्षर, वही उसका संकेत होता है। क्या होता है? संकेत। तो हाइड्रोजन का संकेत क्या हो गया? एच हो गया। परमाणु क्रमांक, कोई दिक्कत किसी को आ रहा समझ में ना? हाइड्रोजन के बाद क्या नाम आता है? हीलियम। हीलियम क्या है? हीलियम। हीलियम को कैसे लिखेंगे? H E double L I U M है कि एक एल है? एक एल है। चलिए, अब हीलियम लिखा गया है ना, तो हीलियम का पहला अक्षर क्या है? एच था, लेकिन इसके साथ एक अक्षर और जुड़ा क्या है? ई है। तो इसका संकेत क्या हो जाएगा? एच ई। और परमाणु क्रमांक क्या हो जाएगा? कोई दिक्कत किसी को आ रहा ना समझ में? अब ध्यान दीजिएगा, इसी तरह आपको कहां तक बताया गया था? तीस तक। कितना बताया गया था? तो तीस तक सब लोग तैयार कर लिए हो? बोलो जल्दी से, फिनिश करें ना। तो इसी तरह से हम आपको बताए थे पहले भी और आज भी एक दो एग्जाम्पल लेके समझाएं कि आपका तत्व का नाम याद होना चाहिए और उसका संकेत मालूम होना चाहिए और उसका क्या मालूम होना चाहिए? परमाणु क्रमांक। कोई दिक्कत? फिनिश कर दिया जाए। चलो।
अब ध्यान दीजिएगा, इसका एक ट्रिक बताया गया था, ट्रिक मालूम है कि नहीं मालूम है? इस ट्रिक से आप एक लाइन क्लियर कर सकते हैं कि कौन सा तत्व पहले नंबर पे है, कौन दूसरे नंबर पे, कौन तीसरे नंबर पे है। देखिएगा ध्यान से, हम पहले लिख दे रहे हैं, क्या लिखा है? हमारी हीरोइन, क्या लिखा है? कोई दिक्कत? ट्रिक देखिएगा ध्यान से, इससे तत्व का नाम भी याद हो जाएगा और परमाणु क्रमांक भी याद हो जाएगा और संकेत तो अपने आप आ ही जाएगा। ध्यान दीजिएगा, हमारी हीरोइन, अब यही शुरू है, लीना, आगे क्या चलेगा? बीना, बबीता, चंपा, चंपा, नया, आ, फर निकाली। क्या लिखा है? कोई प्रॉब्लम किसी को आ रहा समझ में कि नहीं आ रहा है? देखिए ट्रिक बन गया, हमारी हीरोइन लीना बीना बबीता चंपा नया ऑफर निकाली। याद हो गया होगा? कोई प्रॉब्लम किसी को? अब देखिए बीच में हम जगह छोड़े रहेंगे तत्व का नाम लिखने के लिए, कोई प्रॉब्लम किसी को? अब नीचे देखो थोड़ा जगह दे दीजिएगा। अब यहां से चलेगा नाना, क्या बोलेंगे? पूरा लिख दीजिएगा, नाना मांगे एल्कोहल सीता पिए शराब। क्या लिखेंगे? शराब क्लोज अरुण। क्या लिखेंगे? कोई प्रॉब्लम किसी को आ रहा समझ में? फिर यह जगह खाली है कि नहीं है? क्यों जगह खाली किया जा रहा है? क्योंकि मुझे संकेत लिखना, क्या लिखना है? संकेत। अच्छा, इसके बाद देखिए कविता, कविता कसम से इसी में रहेगा, कविता कसम से science teacher, science teacher very cruel मांगे फेयर कॉपी। क्या बोलेंगे? निखिल कॉपर, इधर जा रहा है ना, निकिल कॉपर दिखाई दे रहा है। कोई प्रॉब्लम किसी को? देखिए तीस तक हुआ कि नहीं हुआ? हो गया कि नहीं हो गया? कोई प्रॉब्लम किसी को? फिर से देखिए क्या लिखा हुआ है, हमारी हीरोइन लीना बीना बबीता चंपा नया ऑफर निकाली, नाना मांगे एल्कोहल, सीता पिए शराब क्लोज अरुण, कविता कसम से साइंस टीचर वेरी क्योरल मांगे फेयर पर, हाँ मा, मांगे fair copy nickel copper zinc. बोलो आ गया? अगर यह अंगुली पे नचा के पढ़ लिए, किस पे नचा कर? अंगुली पर अगर पढ़ लिए ना, तो आपको संकेत परमाणु क्रमांक रटने की कोई जरूरत। अब देखो चुटकी में आप निकालने जाएँगे, हमारी लिखा है ना, हमारी इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? एच ए लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? H A M A R I. तो पहला अक्षर कौन आ रहा है? एच। तो यहाँ पर हम क्या दर्शा देंगे? आया कि नहीं आया? दूसरे नंबर पे हीरोइन कैसे लिखेंगे? एच ई लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? तो यहाँ हो जाएगा एच ई, क्या हो जाएगा? आया कि नहीं आया? देखिए हमारी में एच हो गया, हीरोइन में क्या हो गया? एच ई हो गया। कोई प्रॉब्लम? अब देखो लीना लिखना एल आई, बीना लिखना बी ई, बबीता लिखना बी, चंपा लिखना सी, नया लिखना एन, ऑफर लिखना ओ, फर लिखना एफ, निकाली निकला तो एन ई, एन ई होगा। इसको नियान बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अच्छा फिर देखो नाना है तो नाना कैसे लिखते हैं? एन ए एन ए, नाना लिखते हैं ना, तो एन ए हो जाएगा। मांगे लिखना है तो, तो एम जी हो जाएगा, एल्कोहल ए एल हो जाएगा, सीता एस आई होगा, पी ए मतलब पी, शराब मतलब यस, क्लोज मतलब सी एल, अरुण मतलब ए आर। आ रहा कि नहीं आ रहा है? इसके बाद देखो कविता किसे दर्शाएँगे? के से, कसम से सी ए, साइंस मतलब एस सी, टीचर मतलब टी आई, टी आई है ना कि नहीं है? और वेरी मतलब वी, क्यूरल मतलब सी आर, मांगे मतलब एम एन। देखो मांगे दो है, एक मांगे में एम जी है और एक मांगे में क्या है? एम एन है। और फेयर मतलब एफ ई, और कॉपी मतलब सी ओ, और बाकी तो सी ओ नहीं, इधर क्या होगा? यहाँ पर क्या है? सी यू है। अच्छा ए यहाँ सी यू होगा और यहाँ पर सी ओ होगा, और यहाँ गया निकिल कॉपर जिंक। बोलो हो गया कि नहीं हो गया? कोई दिक्कत किसी को? तीस तक हुआ कि नहीं हुआ? अगर आपको ट्रिक याद हो गया है तो संकेत भी आसान लगा कि नहीं लगा? कोई प्रॉब्लम किसी को? कोई रटने की जरूरत? आ गया ना समझ में? देखिए अब यहां से अब आप हिंदी इस पे अंगुली रखेंगे तो आप बताएंगे ये क्या लिखा है।
हाइड्रोजन बोलिए, क्या लिखा है? ये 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 क्या लिखा है? नियान, बहुत सही। ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है? सिलिकॉन। ये क्या लिखा है? ये क्या लिखा है? सल्फर। ये क्या लिखा है? क्लोरीन। और ये क्या लिखा है? आर्गन। ये क्या लिखा है? पोटेशियम। इधर इसको बोलेंगे क्या? इसका नाम, इसका नाम, इसका नाम, इसका नाम, इसका नाम फेरस या आयरन। और इसका नाम कोबाल्ट, इसका नाम निकिल और कॉपर और जिंक। बोलो आया कि नहीं आया? जब हम लोग बोल बोल कर पढ़ेंगे ना तो एक ही शब्द बार बार गूंजेगा ना तो दिमाग में एकदम सेट होगा कि नहीं होगा? बोलो ऐसे कितने लोग लड़की और लड़के हैं जिनको समझ में नहीं आया? पूछ सकता है एकदम खड़ा होके निस्वार्थ एकदम। इधर सबको आ गया समझ में? अब देखो, अगर यह क्रमबद्धता आपको याद है तो परमाणु क्रमांक रटने की जरूरत, बोलो कैसे, क्यों नहीं जरूरत है? क्योंकि ये जो ट्रिक बना है ना, ऐसे सिस्टम से बनाया गया है कि आपको परमाणु क्रमांक आसानी से आ जाएगा। देखिए हाइड्रोजन एक है कि नहीं है? हीलियम कितने नंबर पे है? दो। इधर से देखो तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। है कि नहीं लाइन से? है कि नहीं है? अब आपसे हम पूछें कि सोडियम का परमाणु क्रमांक बताइए, तो ध्यान दीजिए सोडियम का परमाणु क्रमांक पूछे है ना, तो आप अंगुली पे से नचा लीजिए, ध्यान दीजिए, दस है कि नहीं है? तो यहीं से देखिए, हमारी हीरोइन लीना बीना बबीता चंपा नया ऑफर निकाली, ये दस हो गए। इसके बाद ना ना आ गए ग्यारह की नहीं आया? तो सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होगा? ग्यारह। मैग्नीशियम का कोई दिक्कत? और कुछ बच्चों को ऐसे रटवा भी दिया गया था, है कि नहीं है? जैसे बोला गया था क्रोमियम सी आर चौबीस, क्रोमियम सी आर चौबीस, calcium C twenty, C twenty, C A twenty, C A twenty. अगर मान लीजिए सोडियम पूछे तो एन ए ग्यारह, क्या बोलेंगे? एन ए ग्यारह। कोई प्रॉब्लम? आप जैसा रट पाओ, जैसा दिमाग में सेट कर पाओ, वैसा आप पढ़ो, चाहे ट्रिक के माध्यम से, चाहे रट के माध्यम से, और चाहे दिमाग स्थिर करके अपना पढ़ लीजिए। कोई प्रॉब्लम? यहाँ तक आगे समझ में? ट्रिक समझ में आया कि नहीं आया? कोई दिक्कत किसी को? और ट्रिक कब जरूरत पड़ता है? जब आप कभी भूल जाइए तो ट्रिक इसलिए बना दिया जाता ताकि आप ट्रिक याद रहता बच्चों को। अभी मजाक मजाक की ट्रिक बना है, लेकिन भूलेंगे नहीं ना? कोई भूलेगा? बोल दो, नहीं भूलेंगे। क्लियर है क्या? हो गया? आगे बढ़े अब, अब इस पर चलें।
परमाणु क्रमांक मालूम है ना सबको? एक बार बोल दो हाँ, बोल दो हाँ। इसमें ले लिया जाए, कैद कर लिया जाए, कर लिया जाए, बोल दीजिए हाँ याद है। हम बोलेंगे आप बोलिएगा। सब याद हो गया है? बोलो जल्दी, याद हो गया है? हाथ उठा के बोलिए याद हो गया है। हाथ उठा के बोलिए याद हो गया है, याद हो गया है। चलो कोई दिक्कत? एक बार फिर से सरसरी निगाह चलते हैं। तो कोई दिक्कत? हम बोलेंगे हाइड्रोजन तो आप कहेंगे एच वन, हम बोलेंगे हीलियम तो बोलेंगे एच ई टू, हम बोलेंगे सोडियम तो कहेंगे एन ए ग्यारह। कोई दिक्कत? चलो hydrogen, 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 helium, H E two, lithium, lithium, L I three, boron, B five. क्या बोलेंगे? बी फाइव। थोड़ा दिमाग भी स्थिर करिए कहां से हम पूछ रहे हैं, ठीक है ना। सोडियम, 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 सोडियम ग्यारह। चलिए फास्फोरस, फास्फोरस, फास्फोरस पी पंद्रह। फास्फोरस क्या है? पंद्रह। सिलिकॉन एस आई चौदह बताए थे ना, सिलिकॉन एस आई चौदह, सिलिकॉन सल्फर यस सोलह, यस सोलह, यस सोलह है ना। क्लोरीन सी एल सत्रह, क्लोरीन सी एल सत्रह। बोलो आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत किसी को? तो समझ में आ गया ना? तो आगे बढ़े अब। चलिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पे अब ध्यान दीजिए। किस पर ध्यान देना है? हो गया सेट कि नहीं हुआ? हो गया अच्छे से? चलो आगे बढ़े। बड़ा धुंधला क्यों आ रहा है? आने दीजिए, क्या करना है, अब शुरू किया जाए। फिनिश कर रहे हैं तब। ये चीज आप दिमाग में स्थिर किए रहिए, ठीक है। और जहां तक कोशिश हो रहा है पूरा फुल दिमाग लगा के आपको समझा दिया जा रहा है, क्यों? चलिए अब समझिए पहले पॉइंट में हमको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में सबसे पहले समझना है कक्षाएं। क्या समझना है? हाँ, इस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का पहला हेडिंग है, क्या लिखे हैं? क्या लिखा गया है? कक्षाएं को और क्या बोला जाता है? कोश और ऊर्जा स्तर भी बोला जाता है। अब समझिए ये जो कक्षाएं हैं ये क्या होता है, ध्यान से समझिएगा। एक वैज्ञानिक थे बोहर, कौन थे? तो यहां लिख दे रहा हूं बोहर के अनुसार। किसके अनुसार? बोहर के अनुसार।
कोई दिक्कत किसी को? चलिए, बोहर के क्या लिखा है? अनुसार। इन्होंने बताया था कि परमाणु के चारों ओर, क्या बोले? परमाणु के चारों ओर एक निश्चित वृत्तीय पथ, क्या बोले हैं? एक निश्चित वृत्तीय पथ पर चक्कर लगाते रहते हैं। क्या लगाते रहते हैं? चक्कर लगाते रहते हैं, उसी को बोला जाता क्या? कक्षाएँ। कौन बताया था ये? बोहर ने बताया था कि परमाणु के चारों ओर, क्या बोले? परमाणु के, मान लिया हमने एक नाभिक बना दिया, क्या बना दिया? नाभिक। और नाभिक में क्या पाया जाता है? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। नाभिक के अंदर क्या पाया जाता है? नाभिक के अंदर क्या पाया जाता है? एक जवाब सबका निकलना चाहिए। फिर से बोलिए, नाभिक के अंदर क्या पाया जाता है? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। अब हम क्या कर रहे हैं कि इस नाभिक के अंदर जो न्यूट्रॉन प्रोटॉन है, ये कोई परमाणु है। अब मैं बोला कि परमाणु के चारों ओर, किसके बोला? चारों ओर एक कैसा पथ बन रहा है? वृत्तीय पथ। कैसा पथ? वृत्तीय पथ। ध्यान सुनिएगा, कक्षाएँ की परिभाषा क्या बताना है। मैं बोला किसी परमाणु के, बोहर के अनुसार बताया जा रहा है, किसी परमाणु के चारों ओर, किसी परमाणु के चारों ओर वृत्तीय पथ, क्या लिखेंगे? हाँ, किसी परमाणु के चारों ओर वृत्तीय पथ पर चक्कर लगाता, क्या लगाता है? चक्कर लगाता है। उसी चक्कर लगाने वाले निश्चित पथ को हम क्या बोलते हैं? कक्षाएँ बोलते हैं। कोई प्रॉब्लम किसी को? चलिए परिभाषा लिखिए, तब हेडिंग डाल के परिभाषा लिखिए। लिखिए बोहर के अनुसार लिखिए, लिखिए इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन कैसे दर्शाया जाएगा? ऐसे ना, इलेक्ट्रॉन परमाणु के चारों ओर, परमाणु के चारों ओर, इलेक्ट्रॉन परमाणु के चारों ओर निश्चित, निश्चित वृत्तीय पथों पर, निश्चित वृत्तीय पथों पर, निश्चित वृत्तीय पथों पर क्या लगाते हैं? चक्कर लगाते रहते हैं। चक्कर लगाते रहते हैं। हो गया? इन्हीं वृत्तीय पथ को, इन्हीं वृत्तीय पथ को, इन्हीं वृत्तीय पथ को क्या कहते हैं? कक्षाएँ कहते हैं। बोलो, परिभाषा हो गया सबका, कोई दिक्कत किसी को? तो पता चल गया आपको ना, कौन बताया था ये? बोहर बताए थे। कौन बताए थे? बोहर। तो बोहर ने बताया या बोहर के अनुसार कि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो परमाणु के चारों ओर, तो देखिए यही है ना आपका, तो ये हो गया नाभिक, और नाभिक के चारों ओर वृत्तीय पथ बना कि नहीं बना है, और एक चक्कर लगा रहा है कि नहीं लगा रहा है, और लगाने के बाद कौन सा चीज भ्रमण करता है? इलेक्ट्रॉन। कौन भ्रमण करता है? इलेक्ट्रॉन। तो देखिए नाभिक के बाहर चारों ओर कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन। तो ये जो चारों ओर चक्कर लगाया जा रहा है, इलेक्ट्रॉन लगा रहा है, तो एक वृत्तीय पथ बना कि नहीं बना है? तो ये जो वृत्तीय पथ बना है, इसी वृत्तीय पथ को क्या बोलते हैं? आ गया समझ में कि नहीं आया? परिभाषा समझ में आया ना? इलेक्ट्रॉन परमाणु के चारों ओर, हाई इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन परमाणु के चारों ओर निश्चित वृत्तीय पथ पर क्या लगाता है? चक्कर लगाता है। और इसी चक्कर लगाने वाले को हम क्या बोलते हैं? आ गया कि नहीं समझ में? कोई प्रॉब्लम किसी को? अच्छा, अब इनका नाम भी है, क्या है? नाम है। इन कक्षाओं का क्या है? नाम है। अब नाम दे दिया जाए, चलिए इस वृत्तीय पथ को हम क्या बोलेंगे? कक्षाएँ बोलेंगे। कोई प्रॉब्लम किसी को? अब देखिए नाम इसका क्या है, ये पहला वाला पॉइंट है के, क्या है? दूसरा वाला पॉइंट एल, तीसरा वाला पॉइंट एम। ऐसे और हम आगे एक बना दे तो क्या बन जाएगा? क्या बन जाएगा? एन। कोई प्रॉब्लम किसी को? अब इसका नाम हो जाएगा के कोश या के कक्षा, यल कक्षा, यम हो जाएगा, उसके बाद यन हो जाएगा। तो बोलेंगे के कोश, यल कोश, यम कोश, यन कोश, ऐसे और आगे जाएगा। कोई दिक्कत किसी को? बना लीजिए फिगर, जल्दी से बनाइए। हो गया सबका? चलो हो गया सबका। तो मालूम चल गया ना, नाभिक के पास जो पहला चारों तरफ वृत्ति पथ है उसका क्या नाम है? के। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद क्या हो सकता है? हो सकता है ना, तो ऐसे बढ़ता जाएगा कहां तक? सात तक। कितना तक? सात तक। अच्छा, इसका नाम देखो, नंबरिंग इसको डाल सकते हैं, एन बराबर एक, एन बराबर, एन बराबर, एन बराबर, एन बराबर। कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं ना?
अब देखिए यहाँ पर के वाले कोष में एन बराबर कितना है? एक, फिर दूसरे नंबर पे दो, तीसरे नंबर पे तीन, चौथे नंबर पे आ गया कि नहीं आ गया? एक कोषों की संख्या है, कोषों की क्या है? संख्या। कोषों की संख्या किससे दर्शाएँगे? एन बराबर एक, तो उसका नाम क्या है? के। दूसरे वाले का एन बराबर टू तो क्या है? यल। एन बराबर तीन तो क्या है? यम। एन बराबर चार है तो क्या है? बोलो यहाँ तक आ गया सबको कि नहीं आया? फिनिश कर दिया जाए इसको, आगे बढ़े। अब अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समझिए, क्या समझिए? हेडिंग डालिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। ये जो हेडिंग पड़ा हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या लिखा गया है? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब समझो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है। मैं बोला था, ध्यान से सुनिएगा, परमाणु की कक्षाओं, ये किसकी बना है? परमाणु की क्या बनी है? कक्षाओं। परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन के वितरण को क्या बोले हैं? परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन के वितरण को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं। अब जरा देखिएगा, कोई परमाणु, उस परमाणु का इलेक्ट्रॉन वितरण है कि नहीं है? तो बोला गया कि किसी भी परमाणु का जो इलेक्ट्रॉन है वो अगर वितरण हो गया है तो वितरण होने वाले को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। लिखिए, परमाणु की कक्षाओं में, परमाणु की, परमाणु की कक्षाओं में हो गया, परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को, इलेक्ट्रॉनों के, इलेक्ट्रॉनों के वितरण को क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं। बोलो आ गया सबको समझ में आया कि नहीं आया? अब यही चीज है, देखो परमाणु कोई है और उस परमाणु की क्या करा है? कक्षाओं कह रहा है। तो परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं। आइए दूसरा फिगर से हम समझें इसको, फिनिश करें इसको, सब लोग लिख लिए? अब समझाने जा रहे हैं, समझिएगा। कहीं से मिले कालिक तो पुतवाइए इस पे, उसे दाई से कहना पड़ेगा, क्यों? चलो हम लेते हैं सोडियम, क्या लेते हैं? ध्यान दीजिए क्या लिखे हैं, एन क्या है? सोडियम है ना? और सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? हाँ सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है ग्यारह। कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं है। अब देखिए सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब करेंगे तो होगा दो कामा आठ कामा कितना? एक होगा। परंतु अभी इसका नियम तो हम लिखवाए नहीं है, नहीं लिखवाए हैं, लेकिन समझा दिया गया था। ठीक, अब देखिए कि सोडियम का परमाणु क्रमांक 11, इसका मतलब इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है? 11 इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन है? 11। और 11 इलेक्ट्रॉन में पहले कोष में कितने इलेक्ट्रॉन? दो, दूसरे में आठ और तीसरे में कितना? एक है कि नहीं है? अब इसको हम कह रहे हैं कि अगर हमको परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों का क्या करना हो, वितरण करना हो, तो कैसे करेंगे, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले एक नाभिक बनाएंगे। क्या बनाएंगे? बन गया। अब नाभिक का ये पहला कोष हो गया, होगा कि नहीं हुआ? उसके बाद एक हो गया, फिर उसके बाद आठ है, दूसरे नंबर पे है, हुआ। एक और बनाएंगे, बन गया कि नहीं बन गया? कोई दिक्कत किसी को? अगर और एक अंक होता तो चार बार जाता, एक और होता तो पांच बार बनाते हैं, कोई दिक्कत किसी को नहीं। अब देखिए पहला वाले में कितना इलेक्ट्रॉन है, तो देखिए ऐसे हो जाएगा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन, दो हुआ कि नहीं हुआ? दूसरे में कितना है? आठ। तो देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात और क्या हो गया? आठ। आ रहा कि नहीं आ रहा है? तीसरे में कितना है? आप कहीं भी एक कर दीजिए, हुआ कि नहीं हुआ? अब जरा परिभाषा देखिए परमाणु की, तो ये जो सोडियम है ये क्या है? परमाणु है। क्या है? परमाणु है। और कह रहा कि परमाणु की कक्षाओं, तो ये परमाणु का क्या बना है? कक्षाएं बना है। और परमाणु की कक्षाओं में कह रहा है इलेक्ट्रॉन के क्या करने पर, वितरण करने पर। तो देखिए इलेक्ट्रॉन का वितरण हुआ कि नहीं हुआ? इसी को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब इसका नाम हो गया परमाणु संरचना। क्या हो गया? अगर ऐसा बना देते तो इसका नाम हो गया परमाणु संरचना, और ऐसा कर देते तो इसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। आया कि नहीं आया समझ में? तो आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि आ जाएगा तो परमाणु संरचना भी बनाने आ जाएगा। कोई प्रॉब्लम किसी को आया कि नहीं आया? मतलब हमने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि सीख लिया तो इसी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पे क्या बनाएंगे? संरचना। आया कि नहीं आया? कोई दिक्कत किसी को? आ गया ना? एक और ट्राई कर लिया जाए। चलो अभी बनाइएगा मत ये सब, आगे सीखेंगे आप। ऑक्सीजन क्या लेते हैं? ऑक्सीजन का संकेत ओ, इसका परमाणु क्रमांक आठ हो जाएगा। चलो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा? पहले कोष में कितने होते हैं? दो, दूसरे में कितना होगा? छह। आया? अब इसको परमाणु संरचना बना तो पहले क्या बनाएंगे? नाभिक। नाभिक एक हो गया और एक और बना देंगे, दो ही चलेगा। क्यों चलेगा?
भाई एक कोष हो गया और ये दूसरा नंबर हो गया। पहले वाले में कितना भरेंगे और दूसरे वाले में एक, दो, तीन, चार, पाँच और कितने हो गए? आया कि नहीं आया? अब देखिए वितरण किया है कि नहीं किया है? कह रहा परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को क्या कहेंगे? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे। तो यहाँ परमाणु का इलेक्ट्रॉन वितरण हुआ कि नहीं हुआ? और इस वितरण को, इस इलेक्ट्रॉन वितरण को ऐसे अगर कर देते हैं तो इसका नाम क्या बन गया? परमाणु संरचना। बोलो आया कि नहीं आया? आ गया परमाणु संरचना बनाने। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आया तो आप तीसों तत्व का बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं? आ सकता है कि नहीं आ सकता है? कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं ना? आ गया। लेकिन अभी इसका नियम सिखाए नहीं है। लेकिन बिना नियम सिखाए हुए आप पहले से जान गए हैं, है कि नहीं? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे करना है? कोई प्रॉब्लम किसी को? चलो बढ़िया है। अब एक हेडिंग डालिए, बोहर योजना। किसकी घंटी है? हाँ आई हैं? अच्छा अच्छा, कहाँ है? बोहर बरी है। क्या लिखा है? बोहर बरी। और ध्यान दीजिएगा, बोर बरी भी होता है और क्या लिखा है? बोहर बरी भी है। कोई कोई दिक्कत नहीं है। हेडिंग क्या डाले हैं? बोहर बरी योजना। हो गया। अब योजना कैसे आया, ध्यान सुनिएगा। जब बोहर बरी इलेक्ट्रॉनों का वितरण करने के लिए ज्ञात किए तो ये ज्ञात किए थे सन उन्नीस सौ किस सन में? इक्कीस। कल बताया गया था ना, 1921 में इन्होंने परमाणु के इलेक्ट्रॉनों को क्या किया? वितरण किया। और वितरण करने के बाद उन्होंने एक योजना प्रस्तुत किया और उसी योजना को क्या कहा जाता है? बोहर बरी की योजना। लिखिए इसको, लिख लीजिए इसको। परमाणु की कक्षाओं में, परमाणु की कक्षाओं में, परमाणु की कक्षाओं में हो गया इलेक्ट्रॉन का वितरण ज्ञात करने के लिए, इलेक्ट्रॉन का वितरण ज्ञात करने के लिए, ज्ञात करने के लिए एक योजना प्रस्तुत किया। एक योजना, एक योजना सन 1921 में प्रस्तुत किए। हो गया, जिसे बोहर बरी योजना कहते हैं। बोलो आया कि नहीं आया? आ गया ना? परमाणु की कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन का वितरण ज्ञात करने के लिए एक योजना क्या हुआ? सन 1921 में प्रस्तुत किए, जिसे क्या कहा जाता है? कि कोई दिक्कत? आगे समझ में? अब हम बोहर बरी के नियम से क्या सीखेंगे? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। कोई प्रॉब्लम? तो इसको कल सीखा जाए। कोई दिक्कत? आ गया समझ में यहाँ तक? ठीक है, अब कल हम लोग समझेंगे बोहर बरी के नियम से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास।